देखिए, रायबरेली और वायनाड दो सीटों से चुनाव जीतने के बाद अब Rahul Gandhi के सामने सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिरकार वो किस सीट को छोड़ेंगे, किस सीट को चुनेंगे। और इसी को लेकर Rahul Gandhi का एक बयान जो इस वक्त खूब चर्चा में है।
चुनाव जीतने के बाद Rahul Gandhi वायनाड में वोटर्स का आभार जताने पहुंचे थे। राहुल के स्वागत में भारी भीड़ उमड़ी थी। भारी भीड़ के बीच लोगों से पूछा कि मैं किस सीट से इस्तीफा दूं। लोगों का जवाब सुनने के बाद राहुल ने कहा कि वो ऐसा फैसला लेंगे जिससे सभी खुश होंगे।
Now I have a dilemma in front of me. The question is, will I be Member of Parliament of Wayanad or will I be Member of Parliament of Raebareli? I will commit to you is that both Wayanad and Raebareli will be happy with my decision.
चर्चा है कि राहुल जो सीट छोड़ेंगे उससे प्रियंका गांधी चुनाव लड़ सकती हैं।
पूरे इंडिया अलायंस का उनके साथ समर्थन रहेगा, चाहे वो प्रियंका गांधी हो या चाहे कोई भी पार्टी का कार्यकर्ता हो जिनको खड़गे जी और राहुल जी और सोनिया जी निर्णय लेकर डिसाइड करें।
देखिए, इस बार वो लकीली दो सीट से जीत गए थे। पिछली बार तो एक में हार गए थे, एक बार और एक में जीते थे, वायनाड से जीते थे, रायबरेली से हार गए थे। तो इस बार जीते हैं दोनों से, तो बड़े बड़े बातें ढींगे हाँकेंगे।
और देखिए, उत्तर प्रदेश की मुजफ्फरनगर सीट पर पूर्व केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान की हार का मामला bjp में आपसी कलह से होता हुआ अब कोर्ट तक पहुंच चुका है।
Sangeet Som और संजीव बालियान के बीच जुबानी जंग में अब कानूनी एंगल भी जुड़ गया है। गुरुग्राम के रहने वाले संजीव सहरावत ने Sangeet Som को दस करोड़ रुपए की मानहानि का नोटिस भेजा है। संजीव सहरावत का आरोप है कि Sangeet Som की प्रेस कॉन्फ्रेंस में चिट्ठी बांटी गई थी। इस चिट्ठी में संजीव सहरावत और संजीव बालियान पर गंभीर आरोप लगाए गए थे। आरोप लगाया गया था कि संजीव बालियान ने ऑस्ट्रेलिया में जमीन खरीदी। आरोप लगाया गया था कि जमीन की डील संजीव सहरावत के जरिए हुई थी।
Sangeet Som भूतपूर्व विधायक सरधना ने एक प्रेस वार्ता की, जिसमें एक लेटर हेड पर मेरे ऊपर कई तरह के मनगढ़ंत आरोप लगाए गए, जिसमें उन्होंने मेरा नाम का जिक्र करते हुए लिखा है कि मैंने डॉक्टर संजीव बाल्याण को ऑस्ट्रेलिया में ज़मीन खरीदवाई है और जिसमें यह भी लिखा है कि मैं उस ज़मीन में की खरीद में गवाह भी हूँ। यह सभी आरोप फर्जी हैं और मेरा संजीव बाल्याण से इस तरह का कोई भी कृत्य ना मैंने किया है, ना मैंने ऐसा सोचा है।
हालांकि Sangeet Som ने उनके नाम से जारी चिट्ठी को फर्जी बताया। Sangeet Som का आरोप है कि साजिश के तहत उन्हें फंसाने की कोशिश की जा रही है। Sangeet Som का कहना है कि उनके लेटर पैड का दुरुपयोग किया गया है। Sangeet Som ने इस मामले में थाने में शिकायत दर्ज कराई है।
और देखिए, लोकसभा चुनाव में महाराष्ट्र में हार के बाद जो महायुति है वहां पर बयानबाजी तेज हो गई है। मुख्यमंत्री महाराष्ट्र के एकनाथ शिंदे वो कह रहे हैं चार सौ पार वाला बयान ये महायुति को भारी पड़ गया।
लोकसभा सीट के हिसाब से देश के दूसरे बड़े सूबे महाराष्ट्र में एनडीए को नुकसान हुआ है। सूबे की कुल अड़तालीस सीटों में से एनडीए को सत्रह सीट पर जीत मिली, वहीं इंडिया गठबंधन को तीस सीटें मिली हैं। एक सीट पर निर्दलीय उम्मीदवार की जीत हुई है। चुनावी नतीजों के बाद सूबे में एनडीए की हार पर तकरार हो रही है। सीएम शिंदे ने कहा है कि चार सौ पार के नारे के कारण महाराष्ट्र में एनडीए की हार हुई है।
ये कुछ जगह पर हमें नुकसान हुआ है। महाराष्ट्र में भी नुकसान हुआ है। संविधान बदलेंगे, संविधान बदलेंगे, लेकिन चार सौ पार वाला आंकड़ा जो है उसके वजह से लोगों के दिमाग में एकदम ऐसी बात हो गई कि ये सब आगे जाके कुछ गड़बड़ होगी।
सीएम शिंदे के इस बयान के बाद अब विपक्षी गठबंधन अटैकिंग मूड में है। विपक्षी गठबंधन का कहना है कि शिंदे ये बात bjp आलाकमान को बताए।
शिंदे को सात सीटें मिली है पैसे की ताकत पर, लेकिन असली नुकसान तो bjp का शिंदे और अजित पवार का जो निर्णय हुआ है पार्टी तोड़ने का हमारा, उसकी वजह से हुआ है।
What was the reason for saying four hundred par, and therefore saying that we have interpreted it wrong is not fair unless they explain to us why they said four hundred par when nobody would have imagined that they could get four hundred seats.
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू, पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
Abp news आपको रखे आगे।